हेलो दोस्तों, मैं हूं जुनैद और आप सभी का भरपूर स्वागत है आज के इस बेहतरीन एपिसोड में। दोस्तों, हम पिछले चार पांच सालों से यूट्यूब पे वीडियोस बना रहे हैं। ये मेरा कोई दूसरा या तीसरा चैनल होगा जो चल रहा है। इससे पहले मेरे एक दो चैनल और थे जिसपे मैंने लगभग पचास पचास हज़ार सब्सक्राइबर करके और वो चैनल किसी कारणवश डिलीट हो गए। तो यार ऐसा है, थोड़ी बहुत नॉलेज है हमें यूट्यूब की, और किसी का अगर हमें सपोर्ट करना है तो हमें खुल के उसके साथ आना जरूरी है। अगर मान लो हमारे साथ कल के दिन कुछ अगर कांड होता है तो सामने वाला जो बंदा है वो हमारे साथ खड़ा हो सके, तो इसलिए एक तरफा सपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है। और आज का ये वीडियो स्पेशली है संदीप महेश्वरी सर के लिए। जी हाँ यार, मैं उनके वीडियोस लगभग चार से पाँच सालों से देख रहा हूँ, जब से मुझे जियो का नेट मिला है लगभग तब से, और मुझे वो बंदा बहुत पसंद है। उनकी वीडियोस एक तो फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, किसी तरह कोई एड्स नहीं चलते, मतलब ज़बरदस्त होता है, ठीक है। तो मुझे लगा कि हाँ, उनके लिए एक सपोर्टिव वीडियोस होना ज़रूरी है मेरे चैनल के लिए। हिंदुस्तान की इस खूबसूरत ज़मीन पर आज तक बहुत सारे ट्रेंड्स आए, लेकिन मैंने किसी भी ट्रेंड्स को फॉलो नहीं किया कि मुझे व्यूज़ मिल जाएंगे, मुझे ये हो जाएगा, नहीं। ट्रेंड्स मेरे लिए ये भी नहीं है, लेकिन हाँ, एक सपोर्ट दिखाना अपना बहुत ज़रूरी है, because जो सामने वाली पार्टी है, जो संदीप महेश्वरी के अगेंस्ट हैं, डॉक्टर विवेक बिंद्रा, वो भी कम पावरफुल नहीं है। और हाँ, संदीप महेश्वरी को पैसे की नीड नहीं है, लेकिन सपोर्ट की नीड है। तो मेरा पूरा सपोर्ट संदीप महेश्वरी के लिए है, फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी चीज़ ये है, बहुत सारे लोग सोचेंगे कि भाई ऐसा क्यों है, डॉक्टर विवेक बिंद्रा ने आपका क्या बिगाड़ा है। नहीं, मेरा उन्होंने कुछ नहीं बिगाड़ा है और ना ही मुझे संदीप महेश्वरी से बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है। वीडियोस मिलती हैं, सैकड़ों यूट्यूबर्स बनाते हैं, बहुत अच्छा कंटेंट देते हैं, लेकिन संदीप महेश्वरी की थोड़ी सी बात अलग है, ठीक है। तो इसलिए मेरा उनको सपोर्ट है। बहुत सारे लोग अब ये पूछेंगे कि भाई ऐसा क्यों, तो यार इसका मैं सिंपल और क्लियरली एक ही जवाब देना चाहूंगा, मेरी मर्जी, मेरा मोबाइल, मेरा इंटरनेट, मैं जिसको चाहे सपोर्ट करूं। तो मेरा फुल सपोर्ट किसके लिए है? संदीप महेश्वरी के लिए। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मुझे लगा कि मुझे संदीप महेश्वरी को सपोर्ट करना चाहिए वो ये है कि जब संदीप महेश्वरी का पहला वीडियो आया था एक्सपोज वाला, उसके अंदर, उस सेम वीडियो के अंदर संदीप महेश्वरी ने कहीं भी विवेक बिंद्रा का नाम नहीं लिया था, ठीक है। संदीप महेश्वरी के उस सेम वीडियो को मैंने कई बार बहुत अच्छे से देखा, उसके अंदर एक सिंगल बार भी विवेक बिंद्रा का नाम नहीं लिया गया था। बावजूद इसके भी विवेक बिंद्रा यानी कि डॉक्टर विवेक बिंद्रा जी इस कंट्रोवर्सी में कूद पड़े। बताओ कोई सेंस है इस बात का? अब दोस्तों संदीप महेश्वरी का एक न्यू वीडियो आया है जिसमें उन्होंने कम से कम पच्चीस से तीस मिनट की बातें की हैं और बताया है कि इस बंदे का जो न्यू वीडियो आया है इसमें मुझे उन्होंने धमकियां देने की कोशिश की है और भाई मैं तुम्हारी धमकियों से डरता नहीं हूं, उन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है। क्योंकि देखो संदीप महेश्वरी भी अपने आप में छोटी चीज़ नहीं है। अगर वो एक महीने के लिए भी अपने चैनल का मोनेटाइजेशन ऑन कर दें, एड्स ऑन कर दें, तो मेरे हिसाब से लगभग लगभग पचास से साठ लाख रुपए इसलिए वो अर्न कर सकते हैं, जिससे केस लड़ने में और भी बहुत सारी चीज़ें करने में वो फ़ायदेमंद होगा। और ये बात संदीप महेश्वरी ने खुद भी बोल दिया है कि मैं एड्स ऑन कर दूंगा अगर मुझे पैसों की कमी लगी तो। लेकिन उनके पास बहुत पैसा है, मे बी ये मौका ना पड़े, और अगर पड़ भी जाएगा तो कोई बुराई वाली बात नहीं है। अब बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि संदीप महेश्वरी अपनी बातों से मुकर रहे हैं। उन्होंने कहा था कि मैं किसी भी सिचुएशन में एड्स ऑन नहीं करूंगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रखूंगा। लेकिन दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि आदमी को सिचुएशन देख के काम नहीं करना चाहिए। अगर हमें पैसों की ज़रूरत है, देश में पैसों की ज़रूरत है, देश में कुछ उल्टा पुल्टा हो रखा है, और हाँ हमारे पास एक सोर्स है जो हमारा पैसा बाहर से आ सकता है या फिर इंडिया का पैसा ही घूम फिर के हमारे पास आ सकता है, तो हमें फिर उस चीज़ को इस्तेमाल करना ज़रूरी है, चाहे वो यूट्यूब का एडसेंस अकाउंट हो या फिर इंस्टाग्राम से प्रमोशन एंड इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें। तो संदीप महेश्वरी जी ने क्लियरली बोला है कि अगर मुझे पैसों की कमी लगी या पैसों की कमी पड़ी तो मैं अपने यूट्यूब चैनल का जो एडसेंस अकाउंट है उसको कंप्लीटली इनेबल कर दूंगा और फिर मल्टीपल जो मेरे वीडियोस हैं उन सभी के ऊपर एड्स जो है एक सिंगल क्लिक में अप्लाई हो जाएंगे, जो कि बहुत ही सही है और काफ़ी ज़्यादा पैसा यहाँ से वो अर्न करेंगे। और फिर इन भाई साहब के साथ जिनका नाम डॉक्टर विवेक बिंद्रा है, वो पैसा खर्च होगा केस लड़ने में एंड और बहुत सारी चीजों में। दोस्तों इस वीडियो का लास्ट पॉइंट यही है कि संदीप महेश्वरी जी ने जो लास्ट में ये बताया है कि किस तरीके से आपको एफआईआर दर्ज करानी है एंड इसके अलावा और भी चीजें करानी है, मैं उनके सेम वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, आप जाके वहां से और भी चीजें सीख सकते हो कि कैसे क्या करना है, कैसे एफआईआर करनी है, किसके खिलाफ कैसे लड़ना है, कहाँ कहाँ पर जो है, आ, हमें कंप्लेंट को दर्ज कराना है, वो सारा आप जाके वहां से सीख सकते हो। और आप इनकी बातों पर अगर अमल करते हो, जिनका नाम संदीप महेश्वरी है, तो शायद आपका जो पैसा डूबा हुआ है, जो स्कैम में फंसा हुआ है, या स्कैम भी नहीं कह रहे, चलो हम जो लर्निंग मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली, उसके बदले में तो जो हमें रिफंड मिलना चाहिए वो मिल जाएगा अगर आप उनके काम को अंजाम देते हो। और दोस्तों एक और बहुत ही तगड़ी ब्रेकिंग न्यूज ये आई है कि जो विवेक बिंद्रा है, I mean to say doctor Vivek Bindra हैं, उनकी जो खुद की पत्नी है, अभी उनकी शादी हुई थी दिसंबर में ही, तो उनकी वाइफ को ऐसे मारपीट करने के आरोप में जो साले साहब होते हैं उन्होंने, आ, डॉक्टर विवेक बिंद्रा के ऊपर कोई एफआईआर दर्ज कराई है, ठीक है। तो यार जब जिंदगी सजाएं देती है, जब जिंदगी के लगते हैं ना, ठीक है, जिसको कहते हैं हम एल लगना, तो यार चारों तरफ से लगते हैं, मतलब परेशानी जब टूटती है, परेशानी का जब पहाड़ टूटता है तो भाई वो ईस्ट वेस्ट नहीं देखता, चारों तरफ से परेशानी आती है। मतलब घर में भी परेशानी है, बाहर भी दुनिया घेर के घूम रही है, और साथ ही साथ यूट्यूब पर हाल बुरा है, ठीक है। अब चारों तरफ से विवेक बिंद्रा को घेर लिया है, ठीक है। तो यहां पर क्या करना चाहिए विवेक बिंद्रा को और संदीप महेश्वरी का नेक्स्ट स्टेप क्या होनी चाहिए, प्लीज मुझे कमेंट्स में लिख के बताइएगा। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी सुकून मिला है या आपको मेरा सपोर्ट संदीप महेश्वरी के लिए कैसा लगा, प्लीज मुझे कमेंट्स में जरूर लिख के बताइएगा। और अगर आप सीरियसली संदीप महेश्वरी को सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा और कमेंट बॉक्स में ये जरूर लिख देना I support Sandeep Maheshwari. Please एक कमेंट आपसे चाहिए जो भी ये बंदा वीडियो देख रहा है। इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, because ये बिल्कुल फ्री है। हम आपसे मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, खुदा हाफिज।